हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। कैसे हैं आप सब? फ्रेंड्स, आज मैं बहुत ही सुंदर आसान तरीके से अंगूठे वाली लेडीज़ सॉक्स बनाने जा रही हूँ, जिसको बनाना बहुत आसान है, बहुत ही सुंदर लगती है। इसको आप गर्ल्स के लिए भी बना सकते हैं। फ्रेंड, मैंने ये दो कलर लिए हैं। कलर्स आप अपनी पसंद का कोई भी ले सकते हैं। ये तीन प्लाई की वूल है, दस नंबर की सिलाई ली है और मैंने ये फोर्टी नाइन उनचास फंदे डाले हैं। सीधी साइड उल्टी साइड दोनों साइड से उल्टा उल्टा बुनते फिर मैंने इसकी एक दो तीन चार पाँच पाँच पर इस रो बनाई है, यानी मैंने इसकी दस सिलाइयाँ की हैं। अब हम क्या करेंगे फ्रेंड, ये सॉक्स छः और सात फुट साइज नंबर वालों को बड़े आराम से आ जाएगी। अब हम सीधी साइड पे हैं। सीधी साइड पे क्या करेंगे, सीधी साइड पे वूल चेंज करेंगे। फ्रेंड, ये हमारे फोर्टी नाइन फंदे हैं। हम सबसे पहले चौबीस फंदों को हम सीधा सीधा बुनेंगे और इस वूल को भी हम साथ साथ लेके चलेंगे इस तरह से। फ्रेंड, मैंने चौबीस फंदों को सीधा सीधा बुन लिया है। चौबीस फंदे हमारी साइड होंगे, दो चार छः आठ दस बारह चौदह सोलह अठारह बीस बाईस चौबीस। और एक फंदे पे हम डिज़ाइन बनाएंगे। एक फंदे पे फ्रेंड्स हम सात फंदे बनाएंगे, तो हमारा यहाँ पे फ्लावर भी बनेगा और फंदे भी बढ़ेंगे। इस कलर वाली वूल को हम साथ साथ लेके चले थे, इस वाली वूल से हम यहाँ पे सात फंदे बनाएंगे। एक स्टेप नीचे, ये देखिए हम ये ऐसे बुनते हैं। अब ऐसे नहीं बुनना, एक स्टेप नीचे यहाँ से, ये देखिए एक दो तीन चार पाँच छ सात, इस फंदे को अब गिरा देंगे। उसके बाद फिर चौबीस फंदों को हम ग्रीन कलर से बुनेंगे इस तरह से, सीधा सीधा।
तो इन फंदों को हम सीधा सीधा बुन के पूरी रो यहाँ तक कंप्लीट करके हम उल्टी साइड पे आएँगे। उल्टी साइड पे आ गए हैं, उल्टी साइड पे क्या करेंगे, पहला फंदा उतार लेंगे या बुन लेंगे। अब फिर ये चौबीस फंदे हमारे, इनको हम उल्टा उल्टा बुनेंगे। तो फ्रेंड हमने ये फंदे, हमने चौबीस फंदे हमने उल्टे उल्टे बुन लिए। अब ये बीच के जो फंदे हमने एक फंदे से सात फंदे किए थे, तो अब हम क्या करेंगे, इन फंदों को भी हम उल्टा बुनेंगे, लेकिन हम यहाँ पे क्रॉस कर लेंगे इस तरह से, इस तरह से। इससे क्या होगा, यहाँ पे हमारे होल नहीं पड़ेगा। तो इस तरह से हम ये सात फंदे भी हम उल्टे उल्टे बुन लेंगे। उसके बाद फिर ग्रीन कलर आ गया, फिर इसको बाकी के फंदों को हम ग्रीन कलर से बुन लेंगे इस तरह से। तो इन चौबीस फंदों को हम उल्टा उल्टा बुन के पूरी रो कंप्लीट करके हम फिर सीधी साइड पे आएँगे। फिर इस तरह से फ्लावर बनेगा। अब हम सीधी साइड पे आ गए हैं, सीधी साइड पे पहला फंदा उतार लेंगे। अब फिर सभी फंदों को फ्रेंड्स हम सीधा सीधा बुनेंगे। पहले ये चौबीस फंदों को हम सीधा सीधा बुन लेते हैं। चौबीस फंदों को हमने सीधा सीधा बुन लिया। अब ये सात फंदे हैं, ये हमारे दूसरी कलर वाली वूल से हमने बुने हैं, तो इनको भी हम पहले ग्रीन कलर वाली वूल से बुन लेंगे। यहाँ पे अब हमने कोई फ्लावर नहीं डालना। दो सिलाइयों का डिजाइन है, दो सिलाइयों सीधी साइड से फ्रेंड्स हमने एक फंदे से सात फंदे किए। उसके बाद फिर उल्टी सिलाई हमने सारी उल्टी उल्टी बुनी। उसके बाद फिर ग्रीन कलर वाली वूल से हम सभी बुनेंगे, सीधी साइड से सीधा, उल्टी साइड से उल्टा। यहाँ पे हम कोई फ्लावर नहीं बनाएँगे अब। ये सभी फंदों को हमने सीधा सीधा बुन लिया। सीधा सीधा बुन के पूरी रो यहाँ तक कंप्लीट करके हम उल्टी साइड पे आएँगे। उल्टी साइड पे आ गए फ्रेंड। उल्टी साइड पे क्या करेंगे, अब पहला फंदा उतार लेंगे। सभी फंदों को फ्रेंड्स हम उल्टा उल्टा बुनेंगे। उल्टा उल्टा बुन के फ्रेंड्स हम ये पूरी रो यहाँ तक कंप्लीट करके हम सीधी साइड पे आएँगे। ये देखिए इस तरह से ये फ्लावर बनेगा। सीधी साइड पे आ गए फ्रेंड्स। सीधी साइड पे क्या करेंगे, पहला फंदा उतार लेंगे। पहले हम चौबीस फंदों को हम सीधा सीधा बुनेंगे।
तो फिर मैंने चौबीस फंदे सीधे सीधे बुन लिए हैं। चौबीस फंदे हमारी इस साइड होंगे। दो, चार, छः, आठ, दस, बारह, चौदह, सोलह, अठारह, बीस, बाईस, चौबीस। अब बीच में कितने फंदे हैं फ्रेंड्स, ये देखिए, दो, चार, छः, सात, सात फंदे हैं फ्रेंड्स। तो क्या करेंगे, तीन फंदे हमारे इस साइड ऐड होंगे, तीन फंदे हमारे इस साइड ऐड होंगे और बीच का जो फंदा होगा उस पर फिर हम फ्लावर बनाएंगे। ये देखिए फ्रेंड, एक, दो, तीन, तीन फंदे हमारे इस साइड ऐड, ऐड हो गए, तीन फंदे हमारे इस साइड ऐड हो जाएंगे। तो पहले चौबीस फंदे बुने, फिर उसके बाद हमने तीन फंदे ऐड किए तो सताईस फंदे हो जाएंगे। तो अब हम सताईस फंदे, पहले चौबीस फंदे बुने, अब सताईस फंदे बुने हैं। सताईस फंदे हमारे इस साइड होंगे, जो बीच का फंदा होगा उस पर हम फिर फ्लावर बनाएंगे। अब हमने इस तरह से नहीं बनाना, एक रो नीचे यहाँ पे, तो दूसरी वूल से बनाएंगे, इस वाली वूल से सात फंदे करेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, इस फंदे को गिरा देंगे। ये देखिए फ्रेंड, यहाँ पे दो, चार, छः, आठ, दस, बारह, चौदह, सोलह, अठारह, बीस, बाईस, चौबीस, पच्चीस, छब्बीस, सताईस, सताईस फंदे हो गए यहाँ पे। तो इसको हम ग्रीन कलर वाली वूल से बुनेंगे इस तरह से। सभी फंदों को सीधा सीधा बुन के पूरी रो यहाँ तक कंप्लीट करके उल्टी साइड पे आएंगे। उल्टी साइड पे आ गए। उल्टी साइड पे क्या करेंगे, पहला फंदा उतार लेंगे। अब सताईस फंदों को हम उल्टा उल्टा बुनेंगे। फिर सताईस फंदों को हमने उल्टा उल्टा बुन लिया है। अब हम क्या करेंगे, अब जो हमने एक फंदे से सात फंदे बनाए थे उसको हम दूसरी वूल से हम उल्टा उल्टा बुनेंगे। उससे पहले हम इस तरह से क्रॉस कर लेंगे, तो यहाँ पे होल नहीं पड़ेगा। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, सात फंदों को हमने उल्टा उल्टा बुन लिया। अब बाकी के फंदों को हम सताईस फंदे हैं, इनको हम ग्रीन कलर वाली वूल से उल्टा उल्टा बुनेंगे। उल्टा उल्टा बुन के पूरी रो कंप्लीट करके हम सीधी साइड पे आएंगे। सीधी साइड पे आ गया। सीधी साइड पे पहला फंदा उतार लेंगे। अब सभी फंदों को हम सीधा सीधा बुनेंगे। सीधा सीधा बुन के फ्रेंड्स हम ये पूरी रो यहाँ तक कंप्लीट करेंगे। अब हमें बीच में फ्लावर नहीं बनाना। जो ये इस कलर वाली वूल के जो फंदे हैं उनको भी हम ग्रीन कलर वाली वूल से हम सीधा सीधा बुनेंगे। पूरे फंदों को सीधा सीधा बुन के पूरी रो कंप्लीट करके हम उल्टी साइड पे आएंगे। उल्टी साइड पे भी हमने सभी फंदों को उल्टा उल्टा बुन के पूरी रो कंप्लीट करके हम फिर सीधी साइड पे आएंगे।
तो फ्रेंड सीधी साइड पे आ गए हैं। सीधी साइड पे क्या करेंगे फ्रेंड, पहले हमने चौबीस फंदे हमने बुने सीधे सीधे, फिर उसके बाद सताईस फंदे, अब बुनेंगे तीस फंदे, क्योंकि तीन फंदे हमारे इस साइड ऐड होंगे, तीन फंदे हमारे इस साइड ऐड होंगे और इस तरह से ये फ्लावर बनेगा। पहला फंदा उतार लेंगे, इस फंदे को काउंट करेंगे हम, दो तीन, तो इस तरह से फ्रेंड्स हम तीस फंदे हम सीधे सीधे बुनेंगे। तो फ्रेंड तीस फंदों को हमने सीधा सीधा बुन लिया। तीस फंदे हमारे इस साइड होंगे, दो चार छः आठ दस बारह चौदह सोलह अठारह बीस बाईस चौबीस छब्बीस अट्ठाईस तीस, और ये सेंटर का फंदा है, यहाँ पे हम फ्लावर बनाएंगे, यानी एक फंदे से हम सात फंदे करेंगे। तो एक स्टेप नीचे यहाँ से दूसरी वाली वूल लगाएंगे, ये वाली, एक दो तीन चार पाँच छ सात, इस फंदे को गिरा देंगे। उसके बाद फिर ये वाली वूल से हम सभी फंदों को सीधा सीधा बुनेंगे। सीधा सीधा बुन के पूरी रो कंप्लीट करके हम उल्टी साइड पे आएंगे। उल्टी साइड पे हमने सभी फंदों को उल्टा उल्टा बुन के फिर हम सीधी साइड पे आएंगे। उसके बाद फिर क्या करेंगे, ग्रीन कलर वाली वूल से हम सभी फंदों को सीधा सीधा बुनेंगे। हमने ग्रीन कलर वाली वूल से जब हम सीधा सीधा बुनेंगे तो हम यहाँ पे फ्लावर नहीं बनाएंगे। हमने क्या करना है फ्रेंड्स, हमने जब फ्लावर बनाने हैं तो हम यहाँ पे तीन फंदे बढ़ते जाएंगे, जैसे पहले चौबीस फंदे, फिर सताईस, तीस, तैंतीस, छत्तीस, इस तरह से हमारे ये फंदे बढ़ते जाएंगे। दो सिलाइयों का डिजाइन है। पहली सिलाई पे हम इस कलर से हम फ्लावर बनाएंगे, एक फंदे से सात फंदे करेंगे, उल्टी सिलाई हम सारी उल्टी बुनेंगे। उसके बाद फिर सीधी साइड पे आएंगे। सीधी साइड पे हमने ग्रीन कलर वाली वूल से सभी फंदों को हमने सीधा सीधा बुनना है। यहाँ पे हम फिर कोई फ्लावर नहीं डालेंगे। उल्टी सिलाई पे भी हमने ग्रीन कलर वाली वूल से सभी फंदों को उल्टा उल्टा बुनना है। दो सिलाइयों का डिजाइन होगा, दो सिलाइयों पे हम डिजाइन नहीं डालेंगे। तो इस तरह से हम ये बनाते जाएंगे। तो जितनी लेंथ मुझे इस सॉक्स की चाहिए उतनी बना के फिर मैं आपको दिखाती हूँ। तो फ्रेंड मैंने पर्पल कलर में एक दो तीन चार पाँच छः ये सात सात फ्लावर मैंने बना लिए हैं। यहाँ पे हमारे फंदे नाइन्टी वन, इक्यानवे फंदे हो गए हैं, क्योंकि हमने फोर्टी नाइन फंदों से स्टार्ट किया था, तो बढ़ते बढ़ते फंदे यहाँ पे हमारे नाइन्टी वन हो गए हैं। और ग्रीन कलर से मैंने ये सीधी सिलाई बुन ली है। अब हम उल्टी सिलाई पे है, उल्टी सिलाई पे हम ये वाला कलर लगाएंगे। यहाँ पे मैंने वूल को कट कर दिया था। सभी फंदों को फ्रेंड्स उल्टा उल्टा बुनेंगे।
उल्टा उल्टा बुन के फ्रेंड्स हम ये पूरी रो यहाँ तक कंप्लीट करके हम सीधी साइड पे आएँगे। तो फिर हम सीधी साइड पे आ गए हैं। फ्रेंड अगर आपने इस सॉक्स को बड़ा बनाना है तो एक एक फ्लावर आप बढ़ाते जाइए, छोटा बनाना है तो एक एक फ्लावर कम करते जाइए। अब सीधी साइड पे आ गए हैं तो ये हमारे टोटल 91 फंदे हैं। फ्रेंड छियालीस फंदे हम पहले उल्टे उल्टे बुनेंगे। अब हम सीधी साइड सीधा, उल्टी साइड उल्टा नहीं बुनेंगे। अब हम सीधी साइड उल्टी साइड दो साइड से उल्टा उल्टा बुनेंगे। हम ये फ्लावर नहीं डालेंगे, ना ही हम ये फंदे बढ़ाएँगे। पहला फंदा उतार लेंगे। अब पहले छियालीस फंदों को हम उल्टा उल्टा बुनेंगे। फिर मैंने छियालीस फंदों को उल्टा उल्टा बुन लिया है। पैंतालीस फंदे हमारे इस साइड होंगे। दो चार छः आठ दस बारह चौदह सोलह सत्रह अठारह उन्नीस बीस चालीस चालीस पैंतालीस। पैंतालीस फंदे हमारे इस साइड है, छियालीस फंदे हमारे इस साइड है। अब हम क्या करेंगे, अब इन फंदों को हम नहीं बुनेंगे, इनको हम बाद में बुनेंगे। हम यहीं से उल्टा लेंगे। यहाँ पे क्या करेंगे, हम पहले दो फंदों का एक कर देंगे तो हमारे दोनों साइड, तो फ्रेंड दोनों साइड हमारे फंदे बराबर हो गए। अब सभी फंदों को फ्रेंड्स हम उल्टा उल्टा बुनेंगे। उल्टा उल्टा बुन के फ्रेंड्स हम ये पूरी रो यहाँ तक कंप्लीट करके हम सीधी साइड पे आएँगे। सीधी साइड पे आ गए हैं। सीधी साइड पे क्या करेंगे, पहला फंदा उतार लेंगे। अब फिर सभी फंदों को हम उल्टा उल्टा बुनेंगे। उल्टा उल्टा बुन के फ्रेंड्स हम ये पूरी रो यहाँ तक कंप्लीट करेंगे फ्रेंड्स। ये हम पैंतालीस फंदे हम बुनेंगे। पैंतालीस फंदे बुन के फ्रेंड फिर हम उल्टी साइड पे आएँगे। उल्टी साइड पे फिर इन्हीं पैंतालीस फंदों को हमने फिर उल्टा उल्टा बुन के पूरी रो कंप्लीट करके हम फिर सीधी साइड पे आएँगे। फ्रेंड अब हमने पैंतालीस फंदों को हमने बार बार बुनना है। सीधी साइड उल्टी साइड दोनों साइड से उल्टा उल्टा बुनना है।
तो हम यहाँ पे टोटल सीधी साइड उल्टी साइड दोनों साइड को मिला के इसकी टोटल अठारह सिलाइयाँ करेंगे। सीधी साइड से उल्टा उल्टा बुना, फिर उल्टी साइड से उल्टा उल्टा बुना, अब सीधी साइड से उल्टा उल्टा बुन रहे हैं, यानी हमारी तीसरी सिलाई चल रही है। तो पंद्रह सिलाइयाँ हम इसकी और करेंगे। तो यहाँ पे हमारी टोटल पल वाइज नौ रो बनेंगी। उसके बाद फिर हम सभी फंदों को बंद कर देंगे। फिर इस साइड के फंदे बुनेंगे, पैंतालीस फंदे, सीधी साइड उल्टी साइड दोनों साइड से हम उल्टा उल्टा बुनेंगे। तो यहाँ पे भी हम टोटल अठारह सिलाइयाँ करेंगे। अठारह सिलाइयाँ करने के बाद तो उसके बाद फ्रेंड यहाँ पे भी हमारी पर्ल वाइज नौ रो बनेगी। उसके बाद फिर सभी फंदों को हम बंद कर देंगे। तो इतना कंप्लीट करके फ्रेंड्स फिर मैं आपको दिखाती हूँ। फ्रेंड मैंने दोनों साइड अठारह अठारह सिलाइयाँ करके सभी फंदों को बंद कर दिया। तो हमारी यहाँ पे नौ नौ पर्ल वाइज रो बनी है। ये देखिए फ्रेंड्स, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, उसके बाद सभी फंदों को बंद कर दिया। इस साइड भी एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, उसके बाद सभी फंदों को बंद कर दिया। इस तरह से ये हमारी सॉक्स दिखाई देगी। अब हम क्या करेंगे, इस सॉक्स की हम सिलाई करेंगे। ये हमारी सीधी साइड है, उल्टी साइड से सिलाई करेंगे तो हम इसको इस तरह से फोल्ड कर देंगे। पहले यहाँ से लेके यहाँ तक इस कलर वाली वूल से सिलाई करेंगे, उसके बाद फिर यहाँ से लेकर यहाँ तक ग्रीन कलर, फिर उसके बाद फिर हम यहाँ से पर्पल वाली वूल से सिलाई करेंगे। फ्रेंड यहाँ से लेके यहाँ तक ग्रीन कलर वाली वूल से सिलाई करेंगे, उसके बाद फिर यहाँ से हम पर्पल वाली वूल से सिलाई कर, करेंगे। तो यहाँ तक सिलाई करके फिर मैं आपको दिखाती हूँ। मैंने यहाँ से लेके यहाँ तक सिलाई कर ली है। अब यहाँ से लेके हम यहाँ तक सिलाई करेंगे। दस सिलाई, दस या बारह सिलाई पहले हम छोड़ देंगे। यहाँ से लेके यहाँ तक सिलाई कर ली है। अब हम क्या करेंगे, अब इसको हम इस तरह से खोलेंगे, इस साइड को हम यहाँ पे रखेंगे इस तरह से, यहाँ से लेके यहाँ तक, यहाँ से लेके यहाँ तक सिलाई करेंगे।
तो फिर मैंने यहाँ से लेके यहाँ तक, यहाँ से लेके यहाँ तक सिलाई कर ली है। अब इस सॉक्स को हम सीधा करेंगे। अब इसमें वूल कितनी लगी है वो मैं आपको बता देती हूँ। तो फ्रेंड तेईस ग्राम वूल में ये हमारी सॉक्स बनकर तैयार हो गई है। तो इसके साथ ही फ्रेंड बहुत ही सुंदर आसान तरीके से ये अंगूठे वाली लेडीज सॉक्स बनकर तैयार हो गई है। तो फ्रेंड वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। सब्सक्राइब के साथ बेल बटन को दबाना मत भूलिए ताकि जो मेरे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।